फ्रेंड्स नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Eduhub Point में। दोस्तों आज एक बहुत अच्छी वीडियो मैं आपके सामने लेकर प्रेजेंट हुआ हूं। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स हैं या इस साल 2019 में पास एग्ज़ाम दे चुके हैं या फिर 2020 में ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम दे रहे हैं और डायरेक्टली आपका एम सिर्फ जॉब करने का है, आपको ज़्यादा पढ़ाई नहीं करनी है, तो आपके लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी HCL ने रिलीज किया है। HCL ने टेक बी प्रोग्राम को रिलीज किया है जो कि ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स के लिए है 2019 और 2020 बैच के लिए। तो दोस्तों आपका मोटो सिर्फ पैसे कमाना है, आप ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहते। और, और दूसरी बात, आप इस कोर्स को करते करते स्टाइपेंड या फिर, अ, थोड़ी अर्निंग भी करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत कुछ डिस्कस करने वाला हूं, स्किप ना कीजिएगा क्योंकि बहुत सारी अपॉर्चुनिटी, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके पास है और कुछ इन्फॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट है वो स्किप हो सकती है। तो ये जो प्रोग्राम है HCL ने टेक बी के नाम से इसको रिलीज किया है। ये early career program is an exclusive job, job program for individual looking for full time jobs after completing class twelfth. इसका मतलब है कि क्लास ट्वेल्थ के बाद आप डायरेक्टली जॉब को सर्च कर रहे हैं तो आपके लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी IT sector में हो, हो सकती है। और आप जानते हैं आई टेक्स, IT sector हमेशा बूम रहने वाला है, ये जमाना ही IT sector का है, तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर आपको ट्वेल्थ मंथ की ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। क्या किस तरह से ट्रेनिंग होगी, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, वीडियो पर बने रहिए। तो दोस्तों इसकी प्रोग्राम की हाईलाइट की मैं सबसे पहले बात कर लेता हूं। तो ये TechBee program IT engineers with HCL after class class twelfth full time program है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, तीन चीज़ें इसमें आपको मिलेंगी, वो मैं आपको डिस्कस करूंगा अभी। तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है वो जून थर्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी रहेगी। प्रोग्राम हाईलाइट की बात कर लेता हूं तो assured full time IT engineers job after twelfth month of training. देखिए कितनी बड़ी बात है कि आपकी जब ट्रेनिंग हो जाएगी कंप्लीट ट्वेल्थ मंथ वन ईयर के बाद, तो आपको अश्योर्ड मतलब गारंटी से जॉब दी जा रही है आईटी इंजीनियर की HCL में, जो कि एक बहुत अच्छी बहुत बड़ी कंपनी है। यहाँ पर आपको ट्रेनिंग के टाइम पे ten thousand per month stipend भी मिलने वाला है फ्री ऑफ कॉस्ट। जो कोर्स फी ट्रेनिंग की फीस है वो ten lakh two lakhs rupees plus taxes and EMI option available. तो दोस्तों जो ट्रेनिंग की fees two lakhs plus taxes है, तो आप देख के चलिए टेन थाउजेंड पर मंथ स्टाइपेंड मिलने वाला है। तो ट्वेल्व मंथ पर आपको वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तो आपको वापस मिल जाएगा, आपकी अब फीस बची और उसके अलावा आपका जो खुद का खर्चा होगा वो आपको वहन करना पड़ेगा। स्टार्टिंग सैलरी आपकी देखिए, अ, टू लैख से two point two lakhs per annum रहेगी। बहुत अच्छी, अ, सैलरी है ये फ्रेशर के लिए। इसके बाद आप HCL में जॉब करते करते यूजी पीजी डिग्री भी परस्यूइंग कर पाएंगे बिट्स पिलानी या सस्त्रा यूनिवर्सिटी से, ठीक है। तो इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसकी हम बात कर लेते हैं। तो exclusive for students who have completed class twelfth in 2020 and 2019, 2019 और 2020 में जो स्टूडेंट ट्वेल्थ क्लास को पास करने वाले हैं या कर चुके हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। Should have mathematics, business mathematics as a subject in class twelfth. लेकिन वही बच्चे अप्लाई कर पाएंगे जिन्होंने मैथमेटिक्स या बिजनेस मैथमेटिक्स को एक सब्जेक्ट के तौर पर क्लास ट्वेल्थ में चुना है, ठीक है। तो तीन चीज़ों जिसकी मैं बात कर रहा था वो ये है शॉर्ट जॉब, जॉब की गारंटी है ट्रेनिंग के बाद में। सेकंड है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, क्योंकि आपको पर मंथ टेन थाउजेंड स्टाइपेंड मिलने वाला है। थर्ड हायर एजुकेशन, जॉब करते करते आप हायर डिग्री ऑब्टेन कर पाएंगे, ठीक है। दोस्तों कोर्स की हाईलाइट की बात कर लेते हैं। तो HCL TechBee जो प्रोग्राम है एक early career program focus is to provide employment oriented training to a candidate right after class twelfth for IT jobs in HCL. You will be trained for a period of twelfth month to become an IT engineer. While on your job HCL, you can pursue higher education courses offered like BSc Design Computing, MSc MTech BITS Pilani, BCA MCA from Sastra University. The higher education program is mandatory for the HCL TechBee scholars. ठीक है, जो HCL TechBee scholars होंगे उनको हायर एजुकेशन प्रोग्राम मैंडेटरी होगा। अब जॉब करते करते इस प्रोग्राम को परस्यूइंग कर पाएंगे। Intensive training pedagogy where candidate have access to learning management system that help them with poor, uh, peer based discussion, online assessment, assignment, case based submission. 10,000 per month stipend, initial salary की भी आपसे बात कर चुका हूँ। ठीक है, अब और भी ज़्यादा इस पर जाना चाहते हैं तो क्लिक here पर क्लिक कीजिएगा, आपको कोर्स की पूरी डिटेल मिल जाएगी। दोस्तों जो भी लिंक्स होंगी डिस्क्रिप्शन में मिलेंगी, जाकर चेक कर लीजिएगा। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। प्रोग्राम की फीस मैं बता चुका हूँ, two lakhs plus applicable taxes. Financial assistant in the form of bank loan is available. It is arranged in a way that there is no financial burden on parents and students. Student get 100% program fee waiver if they score 90% and avoid during training program, and 50% fee waiver if they scored 85 से 95% in your training. तो देख लीजिए दोस्तों, 100% फीस छूट मिलेगी अगर ट्रेनिंग में आप 90% से ज़्यादा स्कोर कर पाते हैं, और 50% ज़्यादा छूट मिलेगी अगर 85 से 90% आप, अ, ट्रेनिंग में, अ, स्कोर कर पाते हैं। Eligibility criteria, resident of India who have successfully cleared board exam in 2019। Selection procedure देख लीजिए। Selection of this training and hiring program is purely on merit basis. Candidate are invite to appear for an online test on a minimum fee of rupees 299 only. Selected candidate who pass the test would appear for an interview. Test होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा, फीस है 299 रुपीज़ ओनली। इसके बाद इंटरव्यू होगा। और आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट अस की डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ पर जाकर चेक कर लीजिएगा। अब मैं आपसे बात करता हूँ career option after twelfth class, जो कि टेकबी से आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों कैरियर बात यह है कि क्लासरूम की ट्रेनिंग रहेगी आपकी 6 मंथ से 9 मंथ के बीच में, ऑन जॉब ट्रेनिंग रहेगी 3 मंथ टू 6 मंथ के बीच में, और हायर एजुकेशन प्रोग्राम आप 3 to 4 year for under graduate program के लिए कर सकते हैं, जबकि आप फुल टाइम एम्प्लॉय होंगे HCL टेक्नोलॉजी के। ठीक है, बहुत ज़्यादा जानना चाहते हैं डिटेल में, आप उसको पढ़ना भी चाहते हैं तो ये सब लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी, चेक कर लीजिएगा। और HCL Tech career path उन्होंने एक बहुत ही अच्छी स्लाइड में आपको दिखाया हुआ है, देख लीजिए, मैं आपको, अ, स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको जाना होगा ट्वेल्थ मंथ ट्रेनिंग पर, अर्ली करियर प्रोग्राम, उसके बाद first year, second year, third year, fourth year, इन्होंने सब चीज़ें दी हुई है। आपको बताया हुआ है कि बिट्स पिलानी से आप कौन से कोर्स कर सकते हैं या सस्त्रा यूनिवर्सिटी से कौन से कोर्स कर सकते हैं। तो बिट्स पिलानी से आप बीएससी कर पाएंगे, 48 मंथ इंटीग्रेटेड प्रोग्राम, इसको आप परस्यू कर पाएंगे जब आप वर्किंग कर रहे होंगे HCL के साथ। Classes will be held in HCL campus, HCL will partially bear the semester ट्यूशन फीस HCL भी कुछ फीस अपनी वियर करेगा आपकी ट्यूशन फीस की, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आप वहाँ से एम टेक कर सकते हैं या एम एस सी कर सकते हैं। Candidate with B S C can pursue M S C thirty month और M Tech forty eight month from BITS Pilani, ठीक है। तो मास्टर डिग्री कंप्लीशन की आपकी एज हो जाएगी ट्वेंटी फाइव ईयर अगर आप T S S training age eighteen years में स्टार्ट करते हैं तो। जनरली जो ट्वेल्थ क्लास पास आउट बच्चे होते हैं उनकी एज एटीन ईयर या नाइनटीन ईयर्स होती है, ठीक है। तो आप मास्टर डिग्री कंप्लीट कर सकते हैं ट्वेंटी फाइव ईयर तक, प्लस HCL की जॉब आपके पास होगी, तो कितना अच्छा आपके पास मौका आपके पास रहेगा। इसके बाद दूसरा है ट्वेल्थ मंथ की ट्रेनिंग के बाद आप जा सकते हैं बीसीए करने सस्त्रा यूनिवर्सिटी से। थर्टी सिक्स मंथ की इंटीग्रेटेड बीसीए ट्रेनिंग रहेगी, HCL कैंपस में क्लासेस लगेंगी और आप वर्किंग के टाइम पर ही परस्यूइंग कर सकते हैं क्लासेस, और tuition fees will bear the tuition fees. HCL पूरी फीस यहाँ पर वेवर, वियर, वियर करने वाला है। इसके आप बीएससी के बाद एमसीए कर सकते हैं, thirty six month, month integrated M C A programme भी हो सकता है। तो दोस्तों बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके साथ है। ऐसी बहुत सारी वीडियोस मैं रेगुलर आपके साथ में लेकर आ, आ रहा हूँ, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। धन्यवाद।